स्मस्कार किसाद भयों आज की वीडियो बहुत की वाने वाले थान ही से मादें largely सब्सक्राइब कैसे जाता है कि पच्छात क्या怎麼 का थ्यान कि दिशान आखने खीकले खीक थ्यान करें जि सकोंने को कुण साथ दुली Ultra और हमारे चैनल को सिब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर जुरू करें सजी स्वागत आपका हमारे चैनल में जो किसान भाई आपको कैमरे के नजर से देख रहे हैं सारी इन्हें अपना एक फोटर सा प्रीच दीजिए मेरा नाम सहीम है मैं कस्बा लावर का रहने वाला हूँ और अपना जो एक कारोबार है ये महल घाउम में क्या हुआ है हमारा अपना बटेर पालन है और साथ में हमने अपनी हैचरी लगाई हुई है जिससे कि हम बच्चे निकलवा कर किसानों को प्रोवाइड कराते हैं स sphere आप कितरे दिते से कर रहरे हूं सर मैं बटेर पालन प् dedicate कर रहा हूं और तिन सालों चे अपनी हैचरी चला रहา आहा हूं जी सरु बटेर पालन में जो हमारे नई किसान भाई है क्या अथिक्ट आती है और किन-किन साफधानों का दिशहना एकना चाहिए इसके बारे में बताई है, चो नहें किसान भाई है, इस वीडियो को δेख रहे हैं, जो इस बताई है, तो बच्चा ले जाने से पहले, सबसे पहले वह अपना जो है, एक दिन पहले से अपना जहां उनको बच्चा छोड़ना होता है, उस जंगए को पूरी तरह से मेंटेन कर लें, उसमें भटी चला लें, टेमप्रेचर हीटर रोड चला लें, बलब लगा लें, हैलोजन लगा लें, कुछ भी चीज लगा के मीटर टांके उसके अंदर एक बार 55-7 तै करें तो 99 से हंड्रेड हो और अगर आप सेल्सियस में करें तो 37.5 जो है पहले उस जंगे के टैंप्रेचर को मैंटेन करें और फिर उसके अंदर जो है बच्चा छोड़ने से पहले जब टैंप्रेचर मैंटेन होगे तो बच्चा ठंड नहीं मालेगा और उसको पानी लगा द न्यूस पेपर वगएरा बिचे में हो या अखवार हो या फिर एक गत्ते का रोल आता है नालीदार वो रोल आता है तकरीबान ऐसे 12400 रूबे का उस रोल को जो है नीचे बिचा दें और विचा के उसके उपर बच्चे चोड़ लें उसमें क्या है बच्चे के पैर वगए या झा बच्चे को परोपर तरीके सा पानी मिल जाए और बच्चा जो है पानी तक वोच जाये और उसके बार बार में एक सहुग को घंटे बाद में दाना लगा दाने लगाने के बाद में क्या होता है बच्चा क्या नहीं तर्फ किसान को बच्जान गंटे की महनत ही होती है कि बच्चेको इखाटा नहीं होने यहПिल दीगा तोडिज कंड़े के बाद में बच्चा सर्वाइव करने लगता है बावनहे लगता है तो फिर बोफैना उस दौरान में किसान अपनी लेटी को रोख शकता है वारना, अगर किसान सो जाता है या रेश कर लेता ईक मैं सक गया धाद्गें कि या यह देखता है की मुझे तो ब प्रेटों में या तीन जाएंगे उससे यह पता लगा कि हमारा टैंपरेचर शाड़े सैंथी सैंथ यह नहीं है वाजी को खिसान कहता है कि मुझे तो पषीना बहुत जा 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 रहा है और पर रेकाम को पषीना पैंथिस टैंपरेचर पर भी आ जाएगा लेकिन बच्चे ब इसको एक दिन के बिश्चे को प्रीश टार्टर फिड जा जाता है जांगे पंदने दिन पर आप इसके बिश्चार्टर फिड लगादें और इसको स्टार्टर पर तयार हो जाती है जी सर, जैसे एक दिन का आ तो आपने बता दिया है, और दिसे दिन के पाने पाने बता है, तो पाने पार प्हुजों के रह जाता है, तो आपके चितनी बच्चे हो उतने हिसाब से मुल्टिप्लाइब करके अपना मुल्टिविटामिन इसको चालू कर दें और बीच बीच में हफ्ते में दो दिन कोई साभी कैल्सियम ले बच्चे को जो है दस गिराम पांसों बच्चों के साब के लगा कर चलें जब बच्चा किसान को जो है ना दो तरह का बच्चा चाहिए होता है एक बच्चा किसान चाहिए होता है कि बच्चा किसान खरीता एक दिन का बच्चा और कोई वृष रूप प्ला सो तो एक बच्चे को तयार होने वे कितना फीड खा लेता है लिए लेता है तकरीमन चार्सों गिराम फीड कितने कितने का होगा तो मैं बतानि सकता क्योंकि लगागे सब्सक्राइब करें तो किसी फीड करेंट इस तो पर नहीं होते तो कोण सा वीड कहां बैं मिल रहा है तो उसी साफ्ट तो आध अलग जगया होगे जो है अलग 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 चापनी के तो उसमें पंदर उपे से 20 रूपे तक का फीड जो है बच्चा खा लेता है अगर इसी फार्मर ने अच्छा फीड खलाया है तो 18-19 फार्मर को जो है सस्ता फीड मिला है या कौालिटी अलग तो फंदर उपे का फीड खा लेगा तो कित्या तयार हो जाता है 35 दिन के अंदर लेकिन इसमें क्या है कि सस्ता फीड या कृइओ का धन गया मिला जिसकी वजय से उस सभी से सभी तो बी लोग में वीट्वा इस वीडियू रिख हुए उनसे य घुजारी से एक अच्छा फीड अपनी बटेयर को खिलाएं, प्रोपर टाइम से उसको फीड दें, प्रोपर टाइम पर उसका जो है मैनेजमेंट बनाएं, ताकि आपकी बटेयर 35 दिन पर रेडी हो जाए, और साथ ही क्या है, 180 ग्राम इसकी बेचने की सर्ट होती है, जब आपकी बटेयर 180 ग है, वो 180 ग्राम बटेयर लेने में ही है, इससे कम की बटेयर के वो पैसे भी कम लगाते हैं, तो एक बटेयर सब कितने रुपे का मुनाफ़ा के देखके जाती है, किसा बटो, मुनाफ़ा तो इसमें है, जी, बटेयर के अंदर कोई नुकसान नहीं है, चाहे आपको एक रु लिखा जाएगा, अगर किसी ने उनके तीस रुपे रेड लगा, जी, तो रेड देया के लिए तैयार होगे, थोड़ा अपना कैलकुलेशन वगएरा करें कि कितना हमारा खर्चा रहा है, खरीदने वाले से थोड़ा रिक्वाइस्ट करें कि हमारा इतने तो खर्चा रहा ह किसान को एक बढ़ मिल जाता है, तो तीस से पैंसी दिन में लगा कर आठ रुपे से पन्रे हजार रुपे तक के फार्मल को मिल जाते हैं, और सर, एक हजार बढ़ पान के लिए कितनी क्या साइज में पर जाती है, क्या इसका साइज होना चीए इसका इसका स्टक्टर बना बुरूडिंग करने के लिए तो होता है जब आप एक जिन का बच्चे ले जाके छोड़ते हैं तो एक जिन का बच्चे छोड़ने के लिए तो आपको चाहिए एक स्कॉयर फिट में बीस बच्चे छोड़ा जाता है और जब यह तैयार हो जाती है तो इसको धीरे धीरे इसका बढ़ा करते चले जाएं फिर इसको जड़त होती है एक फैसे फीट में पांच बच्चे तैयार पटेर जो आती है एक स्वाइर फिट में पांच बटेर आती है तो आपको अगर 1000 बटेर छोड़ नहीं है तो आपको तक्रीबन जो है दो से स्क्वाइर फिट की जंग है कुछ चाहिए जिसमें आप आराम से एक जार पटेट शोड़ सकें कि चाप बीमारी आती है और जो मार्किट में से सेल करें कहां सेल कर सकता है किसा इसमें बीमारी तो कुछ नहीं आती क्योंकि यह तो 35 से चाले जिनके अंदर में आद्मी जैस को सेल कर जाता है लेकि बीमारी क्या है अगर बीमारी आप बाहर से कोई बीमार फक्षी इसमें लाकर छोड़ेंगे जिया किसी के फारं पर विजिट करने के लिए जाएंगे मासा आपके पैरों में कोई बीमारी आएगी तो बटेर को लेग करें साथ में गाजीपूर की जो मंडी है महां पर अपने कॉंटेक्स बनाए जंगे जंगे पर इसके बारे में बताए जो फार्मर इसको पाल रहा है वो अपना एड़टाइजमेंट करें लोगों से बताए कि मैं बटेर पाल रखी है इतने टाइम में मेरी बटेर तयार हो चलें और उसके बाद में अपनी कैप अश्टी के अनुसार जै तकरीमन जो जादे से जादे बच्चा पाले जादे जादे प्रोफित है एक महिने में तो यूदाइख पालना चा़ रहा है यू चाहा रहा है तो वह जो है दो जो है दो से तीन किस्तों में इसको बच्चों को पाले 2500 चाप कर गैए bubbles can happen पाले एक-, साथ-छाथ-जार बच्छा ना पाले दिन पर बच्छ डाला पन जो आपने आपको 2-4 दिन है या और आगे फिर आपको सीडी नुमा आपको बेनिफिट जादे हो उगा और आपका बच्छा पलेगा आपको होगा तो बटेर पालम का जो बीट है किस किस जगा जो मीट होता है जैसे मार्किट में है ब्रोइलर मुर्गे का खाने का परचलन है जी तो शादियां पार्टियां रेस्टोरेंट बड़े-बड़े होटल इनके सब मैं पिक्का हो गया प्राइन हो गया चंगेजी हो गया कबाब हो गया यह सब ब्रोइलर मुर्गे के आज के टाइम में चल रहे है बटर चिकन हो गया चिली हो गया कडाई इसी तरह बटेर का भी जो है मेट में इश्तेमाल किया जा रहा है और इसके गोश्ट को तो डोक्टर भी बता Wow रहा है क्ईकि ये और इसके अंदर किसी तरह का कोई होटल रिशल인이 के अलावा आदमी अगर आज के टाइम में कोई किटी पार्टी वग्यरा बी कर रहा है तो इसमें भी प्टेर ले रहा है साथ में कोई रिशेटे explains है किसी के वलीमा पार्टी है या लड़की की शादी है तो सभी के अंदर आज में ज्यादे ज्यादे बटेरों में चलन हो रहा है और बटेरों का मीट उस हो रहा है जी ज्युक्त तो आप के सब अभी सवेज़़ हैं क्या स्की लंबा है टीज पुर्त यह लंबा है और तेहरे फुर्त गहरा है तो इसे कितने का शिदिक का फारग है यह 22 ऑशो किए जाए में इसके इंदर चार पॉर्शन बनाए हुए है जी इतने पॉर्शन नोबाई 13 के है सारे तो लगवा अब करण में जो हैं पंदा सो बतेर हैं इसमें अंडा इंक्यूबेट किया जाता है और इसके अंदर अंडा हैच किया जाता है इस मशीन की कैपेसिटी है एक महीने के अंदर चाली सजार अंडा लगा जाता है और अब लगवक कितने अंडा रखें आपने अभी इसके अंदर तकरीबन मेरे आठ हजार से दस हजार के करीब बटेर का अंडा लगा हुआ है है और गिने फाउल का लगा हुआ है और डबल फजी मुर्गी कांडा हुआ है जी जी टीन क्वालिटी के अंदर अंडे लगे वह हैं आंडने के साथ ऑन लगेंट पर रहता और पूरे साल में तकरीबन लगा लिएक अपरेल का महीन सब्सक्राइब करना होता है और मेही के एंड से जून के स्टार्टिंग से अपनी मशीन से यह मेरा जो है अभी फिलाल इसके अंदर थोड़ा संड़ा गिनी फाउल का लगा हुआ है जो कि निकल रहा है बच्चा अच्छे गिनी फाउल का जरी है यह यह मेरे हैचर की जो कैप सब्सक्राइब है जी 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 पटेर का पंद्रे आज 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 इस वन टाइम में निकल जाता है जी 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 यह अभी मशीन से न्यूबॉन है जी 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 कोई किसन भाई आप से गिनी फोल या डिया बटेर अगर का इक्स लेना चाहता है एविलेबल हो जाएगा ना सर जी किसा प्रोंटेफर का दिरेक्ता ett? अगर पहले तो पारमर से बात करके जो है फारमर को देना जेते निपड़े की जिए जू आप से कॉंटेक्ट करें तो और बता जिए हमारे किसन भाई आपसे चीक्स लेना चाहते हैं बटेर वागा तो एक बर मुबाइल नंबर और बताएए मेरा मुबाइल नंबर है 972042188592202288 मेरा मुबाइल नंबर है कोई भी किसान अगर मुझसे संपकड़ना चाहता है तो मेरा नंबर डाहिल करें और मुझसे डारेट बात करें तो धन्यवास सर शुक्रिया